तेरे को तिकाएगा, मेरो तो जेर को लाइसंस भी रिनू करवा को टेमा जो है चट्ठी का दूद याद दिलाने वाले ये गहलोज सरकार में मंत्री राजिंद्र सिंग गुढ़ा है गुढ़ा की राजनीती समझने के लिए 2008 और 2018 के साथ ही 2020 की कुछ बाती बता देते हैं गुढ़ा ने 2008 और 2018 में BSP के टिकेट पर चुनाव जीता मगर दोनों ही बार वो अपने सभी BSP के विधायकों के साथ पहले सरकार का हिस्सा बने फिर कॉंग्रेस में शामिल हो गए 2020 में जब सचिन पाइलेट ने अपने 19 समर्थित विधायकों के साथ बगावत की तभी गुढ़ा गहलोद के समर्थन में होटल पहुँच गए थे मगर बीते कुछ महीनों से कहा जा सकता है कि गुढ़ा का मन डोलने लगा है अब जरा मंत्री जी गुढ़ा का ये पूरा बयान सुन लेजे फिर आपको आगे की कहानी बताते हैं आपको बता दें पाइलेट के समर्थन में खोलकर बयान बाजी करने वाले गहलोद सरकार के मंत्री राजिंद्र गुढ़ा पर इसी साल फरवरी के महीने में जुन-जुनों के ककराना गाउं के रहने वाले और वर्तमान में नीम का थाना कस्बे में प्रताब नगर के रहने वाले दुरगा सिंग ने दर्ज रिपोर्ट में आरूप लगाया कि 27 जैनवरी को दो पहर 12 बज़ई मंत्री राजिंद्र गुढ़ा ने उसके पास फोन पर गाली गुलोज कर धमकी दी इसके बाद मंत्री गुढ़ा और उनके पीए कृष्ण सिंग 12 बज़ए उसके पास आये और उनके साथ मंडावरा के रहने वाले विमला कवर और अन्य लोग भी थे इन लोगों ने उनसे गाली गुलोज की और सरकारी गाडी में बैट कर उदैपूर वाटी के गिरावडी गाउं चले गए जहां मंत्री ने उदैपूर वाटी थाना अधिकारी को फोन पर उन्हें जूठे मुकदमे में फसाने के लिए कहा इसके बाद मंत्री गुढ़ा ने दुर्गा सिंग के भाई विक्रम सिंग को भी उदैपूर वाटी बुलाया और खाली चेक पर हस्ताक्षर करवाए इस कारिवाई को लेकर कॉंग्रेस के ही विधायकों ने गहलोच सरकार पर आरोप लगाए और इसे पाइलिट को लेकर गुढ़ा की बयानबाजी पर कारिवाई बताया गया प्रदेश चुनावी दहलीज पर खड़ा है और इसी साल के अंत में प्रदेश में विधानसबा के चुनाव होने है और मंत्री जी राजेंद्र गुढ़ा को चुनावी शत्रंच का वो खिलाडी माना जाता है जो हमेशा विजेता टीम के साथ होता है या यू कहें कि उन्हें इस चीज का अभास पहले से ही हो जाता है कि कौन जीतने वाला है शायद इसलिए वो BSP के टिकट पर जीतने के बावजूद दो बार गहलोद सरकार में मंत्री बने और इस बार उन्हें अंदाजा लग गया है कि पाइलट के नेत्रित में कौनग्रेस बड़ी जीत दर्ज कर सकती है शायद यही वज़ा है कि वो खुल कर पाइलट के समर्थन में बैटिंग करने को उतार हो गए है